आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। अब प्रदेश के गांवों में भी चलेंगी बस, ग्रामीण परिवहन नीति को मंजूरी। रेत के निरस्त ठेकों को कलेक्टर छोटे समूह बनाकर ई नीलामी के जरिए दे सकेंगे। इंदौर सहित देश के पच्चीस हवाई अड्डों का मौद्रीकरण किया जाएगा। और देश में कोविड टीकाकरण एक सौ चौरासी करोड़ के आंकड़े के पार पहुंचा। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रालय में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई। मंत्रिपरिषद ने प्रदेश के ग्रामीण अंचलों में लोक परिवहन सेवा उपलब्ध कराने के लिए प्रस्तावित आरटीसी मॉडल को पायलट प्रोजेक्ट के रूप में विदिशा जिले में एक मई से छह महीने तक के लिए क्रियान्वित करने और मॉडल के अंतर्गत संचालित होने वाले वाहनों के लिए संबंधित अधिनियम और नियमों में शिथिलता देने का अनुमोदन दिया। मध्यप्रदेश मोटरयान नियम में शिथिलता प्रदान करते हुए ग्रामीण मार्ग पर सात प्लस एक से बीस प्लस एक की बैठक क्षमता के वाहनों का संचालन, ग्रामीण परिवहन सेवा के लिए संचालित वाहनों पर मध्यप्रदेश मोटरयान कराधान अधिनियम में देय मासिक मोटरयान कर में पूर्णतः छूट की शिथिलता शामिल है। राज्य मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में रेत की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए तात्कालिक व्यवस्था लागू किए जाने का अनुमोदन किया। ऐसे जिलों में जहां रेत नियम दो हजार उन्नीस में ठेके निरस्त हुए हैं, वहां की समस्त रेत खदानों को कलेक्टर द्वारा दस दिवस की ई नीलामी से छोटे समूह बनाकर दिया जाएगा। ये निर्णय मंत्रिपरिषद की बैठक में लिया गया। निर्णय के अनुसार पहली बार ई नीलामी की प्रक्रिया असफल होने पर दूसरी बार की ई नीलामी के लिए पांच दिनों की सूचना जारी की जाएगी। जिला कलेक्टर जिले की भौगोलिक स्थिति और राजस्व सीमा के आधार पर छोटे समूह बनाकर ई नीलामी कर सकेंगे। ई नीलामी के लिए ऐसी खदानों को वरीयता दी जाएगी जिनमें वैधानिक स्वीकृतियां हैं। ई नीलामी का प्रारंभिक मूल्य संबंधित जिले की निरस्त ठेके की निविदा के प्रचलित दर पर रखी जाएंगी। ये नीलामी तीन महीने अथवा समूह के नवीन ठेकेदार द्वारा अनुबंध निष्पादन को जो भी पहले हो उसमें की जाएगी। भोपाल में कल मंत्रालय में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में रीवा जिले की सेमरिया माइक्रो सिंचाई परियोजना लागत राशि एक सौ अट्ठावन करोड़ छह लाख रुपए, सिंचाई क्षमता नौ हजार हेक्टेयर की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की गई। बैठक में हुए इस निर्णय की जानकारी गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने दी। उन्होंने बताया कि परियोजना के निर्माण होने से सेमरिया तहसील के छियासी गांवों की नौ हजार हेक्टेयर क्षेत्र में भूमिगत दबावयुक्त पाइप वितरण प्रणाली सिंचाई सुविधा प्राप्त होगी।
श्री मिश्रा ने बताया कि रबी सिंचाई के लिए एक सौ अट्ठासी करोड़ बयालीस लाख रुपए लागत वाली सामाकोटा बैराज राशि जिसकी सिंचाई क्षमता छह हजार हेक्टेयर है उसको भी प्रशासकीय स्वीकृति दी गई है। परियोजना से उज्जैन जिले की तहसील महिदपुर के पंद्रह गांवों को भूमिगत पाइप लाइन के माध्यम से सूक्ष्म सिंचाई दबाव स्प्रिंकलर पद्धति से सिंचाई लाभ प्राप्त होगा। देश में भारतमाला परियोजना चरण एक के अंतर्गत विकसित किए जाने वाले चौंतीस हजार आठ सौ किलोमीटर सड़क मार्ग में से राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना के तहत छह लाख अट्ठारह हजार छह सौ छियासी करोड़ रुपए की लागत की बीस हजार चार सौ ग्यारह किलोमीटर लंबे सड़क मार्ग का कार्य आवंटित किया गया है, जिसमें से अब तक आठ हजार एक सौ चौंतीस किलोमीटर सड़क के विकास का काम पूरा हो गया है। लोकसभा में एक प्रश्न के लिखित उत्तर में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बताया कि भारतमाला परियोजना चरण एक में चौबीस हजार आठ सौ किलोमीटर लंबाई के राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क शामिल हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। राष्ट्रीय मौद्रीकरण पाइपलाइन की नीति के अनुसार वस्तुओं को वैध मुद्रा में बदलने के लिए भारत विमानपत्तन प्राधिकरण के 25 हवाई अड्डों का वर्ष 2022 से 2025 के बीच मौद्रीकरण निर्धारित किया गया है। लोकसभा में एक प्रश्न के लिखित उत्तर में नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने बताया कि भारत विमानपत्तन प्राधिकरण ने सरकारी निजी भागीदारी के अंतर्गत इंदौर सहित भुवनेश्वर, वाराणसी, अमृतसर, रायपुर और त्रिची को प्रचलन प्रबंधन और विकास के लिए चुना है। उन्होंने ये भी कहा कि प्राधिकरण ने इन छह हवाई अड्डों के साथ छह छोटे हवाई अड्डों को जोड़ने की सिफारिश भी की है ताकि इनके साथ छोटे हवाई अड्डों को भी विकसित किया जा सके। राज्य मंत्रिपरिषद ने सहकारिता विभाग की होशंगाबाद अब नर्मदापुरम जिले के बनापुरा में सहकारी सोयाबीन प्रसंस्करण संयंत्र के प्लांट और मशीनरी को स्क्रैप के रूप में निर्वर्तन किए जाने के लिए निविदाकार द्वारा निविदा बोली मूल्य का सौ प्रतिशत जमा करने के उपरांत विक्रय अनुबंध की कार्रवाई किए जाने का निर्णय लिया है। इसी प्रकार मंत्रिपरिषद ने राजस्व विभाग की गुना जिले के चाचौड़ा में स्थित भूमि के निर्वर्तन के लिए जिला कलेक्टर द्वारा निर्णय किए जाने का अनुमोदन किया है।
प्रदेश मंत्रिपरिषद ने मध्यप्रदेश निजी विश्वविद्यालय संशोधन विधेयक दो हजार बाईस के प्रारूप का अनुमोदन कर दिया है। विधेयक में इंदौर के प्रेस्टीज विश्वविद्यालय, भोपाल के टाइम्स विश्वविद्यालय और शिवपुरी के डॉक्टर प्रीति ग्लोबल विश्वविद्यालय और इंदौर के एलनसिटी विद्यापीठ विश्वविद्यालय को स्थापित करने के अध्यादेश को पुनर्स्थापित किया गया है। देश में कोविड टीकाकरण एक सौ चौरासी करोड़ के आंकड़े को पार कर गया है। कल बीस लाख से अधिक वैक्सीन की डोज लगाई गई। बारह से चौदह वर्ष आयु वर्ग के बच्चों को अब तक एक करोड़ इकहत्तर लाख से अधिक डोज दी जा चुकी है। स्वास्थ्यकर्मियों और अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ताओं जैसे लाभार्थियों को अब तक दो करोड़ इकतीस लाख से अधिक एहतियाती डोज दी जा चुकी है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। आगरमालवा जिले में पोषण पखवाड़ा अंतर्गत एनीमिया जागरूकता कार्यक्रम चलाया जा रहा है। कार्यक्रम के तहत जिले के ग्राम असंध्या, लोंगड़ी, बड़ागांव, हड़ाईखेड़ा, लखमीखेड़ा गांव में आंगनवाड़ी और आशा कार्यकर्ताओं ने छात्राओं को अनीमिया के बारे में जागरूक किया। मंदसौर के गरौठ में पुलिस और राजस्व विभाग ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए एक करोड़ रुपए कीमत की शासकीय भूमि को अतिक्रमण से मुक्त कराया। इंदौर जिले के छत्तीस स्वास्थ्य केन्द्रों को कायाकल्प पुरस्कार योजना के तहत सम्मानित किया गया है। उद्यानिकी और खाद्य प्रसंस्करण राज्य मंत्री भारत सिंह कुशवाहा के मुख्य आतिथ्य में ग्वालियर शहर के वीरपुर में सुशासन शिविर लगाया गया है। इसमें 410 आवेदनों का मौके पर ही निराकरण किया गया। छतरपुर जिले में त्रिस्तरीय पंचायतों और नगरीय निकायों की फोटोयुक्त मतदाता सूची के वार्षिक पुनरीक्षण का संशोधित कार्यक्रम जारी किया गया है। रायसेन जिले में 24 से 31 मार्च तक मनाए गए क्षय सप्ताह का समापन हो गया है। जिला कलेक्टर अरविंद दुबे ने क्षय रोग के नियंत्रण में उत्कृष्ट कार्य करने वाले चिकित्सकों, बीएमओ सहित मैदानी अमले को सम्मानित किया है। रतलाम जिला मुख्यालय में हॉस्टल की रहवासी छात्राओं की करियर काउंसलिंग का काम किया जा रहा है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। अब प्रदेश के गांव में भी चलेंगी बस, ग्रामीण परिवहन नीति को मंजूरी। रेत के निरस्त ठेकों को कलेक्टर छोटे समूह बनाकर ई नीलामी के जरिए दे सकेंगे। इंदौर सहित देश के 25 हवाई अड्डों का मौद्रीकरण किया जाएगा और देश में कोविड टीकाकरण एक सौ चौरासी करोड़ के आंकड़े के पार पहुंचा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इजाजत दीजिए, नमस्कार।